नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा दसवीं अर्धवार्षिक परीक्षा 2023-24 विषय संस्कृत के पेपर का हल आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। आपका कक्षा दसवीं अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर का संपूर्ण हल इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं। पिचहत्तर नंबर का आपका प्रश्न पत्र आया था, तीन घंटे जिसमें समय था, और कक्षा दसवीं एमपी बोर्ड की प्रश्न पत्र का हल हम देख रहे हैं। ठीक है, पहला प्रश्न आपका पूछा गया था, उचितम विकल्पम चित्वा लिखत फल शब्द से प्रथमा विभक्ति बहुवचन रूपम अस्ति। ठीक है, तो फल शब्द का आपको यहाँ पर बहुवचन बताना है, तो फलम फले फलाने आपका आ ऑप्शन से सही हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में दूसरा प्रश्न, बालक शब्द से पंचमी विभक्ति रूपम अस्ति, तो बालक शब्द का आपको पंचमी विभक्ति का रूप बताना है। ठीक है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा बालकात। जैसे राम राम की विभक्ति चलती है वैसे बालक की चलती है, तो बालकात हो जाएगा, द ऑप्शन से सही। बालिका शब्द से चतुर्थी विभक्ति रूपम अस्ति, तो बालिका शब्द का चतुर्थी विभक्ति बच्चे बताना है आपको, तो आपका आ ऑप्शन से सही हो जाएगा, नहीं बालिकाएँ। ठीक है, उसके बाद में राम शब्द की सप्तमी विभक्ति आपको एक वचन रूप में बताना है, तो आपका बा ऑप्शन से सही हो जाएगा। ठीक है, यानी कि रामे आपका सही उत्तर होगा। उसके बाद में प्रश्न क्रमांक फाइव आपका है, अधोलिखित अवयव अस्ति। यहाँ पर ये जो शब्द दे रखे हैं इसमें आपको अवयव शब्द बताना है बच्चों, यानी कि प्रश्न क्रमांक पाँच जो है उसका सही उत्तर हो जाएगा आपका अवयव शब्द है इसमें, तो इसमें अवयव शब्द हो जाएगा आपका सर्वत्र। ठीक है, बा, बाकी सारे शब्द आपके कर्ता हैं, सब्जेक्ट हैं, बाकी सर्वत्र शब्द आपका अवयव शब्द है। चलो जानते हैं प्रश्न क्रमांक सिक्स, अधोलिखितेषु अवयव नास्ति, यानी कि इनमें अवयव नहीं है, तो आपका छात्र अवयव नहीं है, यानी कि द ऑप्शन से आपका सही होगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि आपको जितने भी सारे क्वेश्चन है हंड्रेड परसेंट रियल आंसर्स आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। एग्जाम एमपी बोर्ड की कौन सी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप चैनल से जुड़ जाइए, ऑल सब्जेक्ट के सॉल्यूशन आपको चैनल पर मिल जाएंगे। प्रश्न क्रमांक टू देखते हैं। प्रश्न क्रमांक टू, यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस में से कोई एक सही उत्तर लगाना है। द्विगु समास से उदाहरण अस्ति, यानी कि द्विगु समास का उदाहरण है, तो प्यारे बच्चों आपका द्विगु समास का उदाहरण जो सही होगा वह हो जाएगा आपका त्रिभुवनम। ठीक है, उसके बाद में द्वंद्व समास से उदाहरण अस्ति, यानी कि द्वंद्व समास का उदाहरण है तो हरिचा हरोचा, है ना, यानी कि द्वंद्व समास का दूसरा ऑप्शन से सही होगा। उसके बाद में तत्पुरुष समास से उदाहरणम अस्ति, तत्पुरुष समास का उदाहरण है, तो तत्पुरुष समास का उदाहरण है राजा का पुत्र, यानी कि राजपुरुषः राज्ञः पुरुषः, षष्ठी तत्पुरुष। उसके बाद में सूर्योदय में आपको संधि बताना है, तो सूर्योदय में आपकी बच्चों आपकी जो संधि आ जाएगी, यानी कि आपकी संधि हो जाएगी गुण संधि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, यानी कि आधेय में आपको, अधेव पद में आपको संधि बताना है, तो अधेव पद में आपकी दो, दो मात्रा ये आ रही है, इसका मतलब ये भी आपका वृद्धि हो जाएगी। फिर देखते हैं यदि धन अपि का संधियुक्त पद भवति, तो यद्यपि आपका पहला ऑप्शन से सही होगा। फिर जान लेते हैं हम प्रश्न क्रमांक थ्री, तो प्रश्न क्रमांक थ्री आपका उचित युग्मलनम कुरुतः, तो भवती जो है आपका, यानी कि भवती आपका लट लकार है, मैं इस प्रकार से लाइन खींच देता हूं, यानी कि पहले का आपका दूसरा नंबर आएगा। तीसरा, दूसरा प्रश्न आपका गम धातु, तो गम धातु आपका जो है, ठीक है, यहाँ पर आप चाहें तो इसमें पहले में आपका, क्योंकि यहाँ भू भी दे रखा है, उसने धातु दे रखी है, इसलिए आप थोड़ा इसको सही कीजिएगा, यानी कि पहले इसमें आपका भू धातु रहेगा, ठीक है, क्योंकि उसने पट से एक और शब्द दे रखा है। उसके बाद में आपका गम धातु, तो जो गम धातु है ये आपका हो जाएगा गम धातु, गम धातु हो गया आपका यहाँ पर, यानी कि थोड़ा बड़ा करके देख लेते हैं इसको, इसमें आपका उत्तर हो जाएगा, यानी कि पहला जो भू है ये तो यहाँ हो जाएगा, और गम जो आपका हो जाएगा यानी कि गच्छति में चलता है, ठीक है, यानी कि उसके बाद में पटसी जो है आपका, पटसी आपका मध्यम पुरुष हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद में भविष्य काले, तो भविष्य काले जो है आपका कोई ऑप्शन यहाँ पर इसमें नहीं दे रखा है। अनुगच्छति में आपका अनु आ जाएगा और प्राचार्य में आपका प्रा हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपके ऑप्शंस हैं, है ना। इस प्रकार से आपको ये युग्मलनम कुरुत करना था। फिर देखते हैं प्रश्न क्रमांक फोर, एक पदेन उत्तरम लिखतः वृषभः कुत्र पपातः, तो जो बैल था वो जमीन पर गिर गया था, यानी कि क्षेत्र कर्षणम, क्षेत्र कर्षणम ये आपका पहले प्रश्न का उत्तर होगा। कुत्र के स्थान पर क्षेत्र कर्षणम ये आपका आंसर होगा। उसके बाद में दूसरा प्रश्न है केन संबंधेन वाल्मीकि लवकुशो गुरु, तो यहाँ पर दूसरे प्रश्न का उत्तर मैं लिख देता हूँ, उपनयनोपदेशेन, देशेन, उपनयनोपदेशेन। ये दूसरे प्रश्न का उत्तर यानी कि आपको केन के स्थान पर उपनयनोपदेशेन, उपनयन उपदेश, ये विच्छेद करके भी आप लिख सकते हैं ना। तो ये दूसरे प्रश्न का उत्तर है। तीसरा, अत्र जीवितम कीदृशम जातम, तो आपका हो जाएगा यानी कि तीसरे में आपका उत्तर आ जाएगा दुर्वहम, है ना। यह जीवन कैसा हो गया, दुर्वहम हो गया है। तो यहाँ तीसरे प्रश्न का उत्तर दुर्वहम कीदृशम के स्थान पर। उसके बाद में प्रश्न क्रमांक फोर देख लेते हैं। यहाँ क्रीडतम गलत छपा है, क्रीडितुम होना चाहिए। तो क्रीडितुम में आपका प्यारे विद्यार्थियों आपका इसमें तुमुन प्रत्यय हो जाएगा, क्रीडितुम में आपका तुमुन प्रत्यय हो जाएगा। फिर पठ में आप पठित्वा में आपको प्रत्यय बताना है, तो पठ धातु और त्वा प्रत्यय, है ना, पठ धातु और कृत्वा प्रत्यय, ये आपके नंबर फाइव का उत्तर है। नंबर सिक्स में आपको टाप का एक उदाहरण लिखना था, तो बालहा, है ना, बालहा आपका टाप का एक उदाहरण हो गया ये, ठीक है, ये आपके टाप का एक उदाहरण हो गया नंबर सिक्स का। चलो जान लेते हैं आगे। शुद्ध वाक्य नाम समकक्ष आम, अशुद्ध वाक्य नाम समकक्ष ना बताना है। तो आम्रम का पर्याय रसालम होता है क्या? तो बिल्कुल होता है, सत्य है, यानी कि आम आएगा पहले में। शरीरम पर, पदस्य पर्याय ये पदम तनु नास्ति, तो इसमें आपका ना आ जाएगा। उसके बाद में मूर्ख पदस्य विलोम पंडितः नास्ति, तो मूर्ख का विलोम पंडित नहीं होता है, है ना, तो यहाँ पर भी आपका आम आ जाएगा। हाँ नहीं होता है तो आम आएगा, ठीक है। थोड़ा प्रश्न समझना, नास्ति आया है। संपत्तो पदस्य विलोम पदम विपत्तो अस्ति, तो संपत्तो का विलोम विपत्ति होता है क्या, है ना, तो बिल्कुल हाँ होता है, आम आएगा। अति दीर्घ का प्रवास विशेष पदम अस्ति, तो यहाँ पर विशेष बताना है, तो दीर्घ आपका विशेष हो जाएगा। उसके बाद में विशेषण बताना है इसमें सुंदरी, तो यह आपका सुंदरी विशेषण है, ठीक है। अच्छा ना अस्ति बताना है, सॉरी, इसमें तो इसमें बालिका आ जाएगा, क्योंकि बालिका आपका विशेषण नहीं है, है ना। आगे देख लेते हैं, माता सुरभि किमर्थम अश्रुणी मुच्यति स्पहा, तो ये आपके एक पद वाले प्रश्नोत्तर हैं, है ना, आप इनको देख लीजिएगा, ठीक है। मैंने सारे एक पद वाले प्रश्नों के आंसर चैनल पर डाल रखे हैं, आप वहां जाइएगा और वहां पर ज़रूर देखिएगा।
ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर ये जो प्रश्न है ग्यारह बारह तेरह, हम इसका पार्ट टू बनाएंगे तो उसमें आपको सारे ये बता दिए जाएंगे। प्रश्न क्रमांक चौदह में आपको सुभाषितानि से कोई दो श्लोक लिखना था। उसके बाद में यहाँ पर प्रश्न क्रमांक पंद्रह में आपको अशुद्ध को शुद्ध करना था, तो यहाँ पर त्वम आया है तो यहाँ पर है ना कुत्र गच्छति है ना, तो त्वम कुत्र गच्छामि आ जाएगा, गच्छति से गच्छामि हो जाएगा। श्री गणेशाय नमः चतुर्थी विभक्ति हो जाएगा इसमें, गणेशाय नमः। बालकः पुस्तकम, तो यहाँ पर पठति आ जाएगा, पठति, बालकः पुस्तकम पठति, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर प्रश्न क्रमांक सोलह देख लेते हैं। यहाँ पर रिक्त स्थान की पूर्ति करना है तो मैं उसके नीचे नंबर डाल देता हूँ, यानी कि पहला जो प्रश्न है बकः अविचलः इव तिष्ठति, तो पहले में आपका स्थित प्रज्ञा आ जाएगा, यानी कि ये नंबर वन है, ठीक है। उसके बाद में मयूरः इति नामनापि ज्ञायते, यानी कि जो दूसरा है उसमें आपका ये आपका नंबर टू है, ठीक है। उसके बाद अहिभुक आएगा दूसरे में, तीसरे में उल्लू कहा, तो यहाँ पर जो तीसरा है इसमें आपका ये वाला आत्मस्वात्वाधीन, ये तीसरे का आंसर है। चौथा है आपका काकः भवति, तो चौथे में आपका आ जाएगा मेध्या मध्य भक्षकः, ये नंबर चार है। और नंबर पाँच आपका रहेगा यानी कि सदा समय समयस्य सदुपयोग करना करणीयः, ये नंबर आपका पाँच है। और चीते है आपका नंबर सिक्स है। ये नंबर आप देख लीजिए, यानी कि पहले में आपका स्थित प्रज्ञा आएगा, दूसरे में अहिभुक आएगा, तीसरे में आत्मस्वात्वाधीन आएगा, चौथे में मेध्या मध्य भक्षकः और पांचवें में आपका सदा और नंबर छः में चीते। उसके बाद में बच्चों यहाँ पर ये जो लाइंस हैं इनको पाठ के अनुसार क्रम से जमाना था, स्टोरी के अनुसार। देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक अट्ठारह, केन पुनस्ततोः घटयाः विषयो व्यक्तुमादिष्टो, तो यहाँ से तो यहाँ तक आपको पहले प्रश्न का उत्तर लगाना था। दूसरा प्रश्न है, है ना, तो दूसरा प्रश्न आपको यहाँ से तो यहाँ तक ये दूसरे प्रश्न का उत्तर यहाँ तक आपको लेना था। ये दूसरे प्रश्न का उत्तर है जो मैंने अंडरलाइन किया, यहाँ से ये बंद हो गया। उसके बाद में त्वम किम लपश्यसि, है ना, तो यहाँ पर चोराभ्यो ये इतना आपको इसमें लिखना था, तीसरे प्रश्न का उत्तर है ये, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर इसके अथवा का अगर आपने किया है तो देवलाक्यो ग्रामः, यानी कि पहले का उत्तर है जो कि मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया था उसमें सारे इन अनसीन पैसेज को सोल्व किया है। तस्य भार्या का आसीतः, है ना, तो यहाँ पर आपका जो दूसरा प्रश्न है जो दूसरा प्रश्न है, तस्य भार्या का आसीतः, है ना, तो यहाँ पर ये इतना आपका दूसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तीसरा सा कम ददर्शः, उसने क्या देखा था, तो उसने गहन कानने सह एकम व्याघ्रम व्याघ्रम ददर्शः, है ना, तो एक शेर को देखा था स्टोरी में, तो ये तीसरा प्रश्न का उत्तर है। फिर देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक 19 यानी कि प्रश्न क्रमांक 19, पहला प्रश्न का बाल्ये पुत्राय महत्व विद्याधनम यच्छति, कौन बाल्यावस्था में अपने पुत्र को विद्याधन देता है, तो पिता, ठीक है, यानी कि पहले प्रश्न का उत्तर पिता कस्मै बाल्ये महत्व विद्याधनम यच्छति, है ना, तो यहाँ पुत्राय, दूसरे में पुत्राय आ जाएगा, है ना, पिता पुत्राय। और तीसरा यानी का उचित कृत्वा, तो यहाँ पर आपकी लास्ट की लाइन आ जाएगी, है ना, मैंने नंबर डाल दिया है, आप नंबर भी देख सकते हैं। फिर उसके बाद में यहाँ पर अथवा अगर आपने बच्चों किया है तो कहा गुणम व्यति, तो गुणा गुणम, है ना, गुणी गुणम, है ना, ये पहले का उत्तर है। बलः कहा व्यति, तो निर्बलः बला बलम, यानी कि आपको दूसरी लाइन का उत्तर है ये। तीसरा सिंहस्य बलम कहा वेति चाना काना वेति, है ना, तो ये आपका, है ना, ये वाली लाइन से ही आपको इसमें लिखना थी। फिर यहाँ पर विद्यार्थियों प्रश्न क्रमांक बीस अगर देखते हैं तो को आवाह सौदर्य हो, है ना, तो यहाँ पर आपका जो पहला प्रश्न है यानी कि यहाँ पर इतना आपको लिखना था, ये जो मैंने अंडरलाइन किया है कथम शरीर, ये वाला जो प्रश्न है तो इसमें रामः सदरूपम, है ना, ये वाला दूसरे प्रश्न का उत्तर है। लव आवाम को, तो यहाँ पर जो तीसरा यानी कि लव यमलो, है ना, ये तीसरे प्रश्न का उत्तर है। फिर देख लेते हैं अगर आपने इसका अथवा अगर किया है तो इसका आंसर्स भी देख लीजिए। कहा सुखेन विश्राम्यते, तो एकः सिंहेन, ये इतना आपका पहले उत्तर का आंसर आ जाएगा, है ना, पहले प्रश्न का उत्तर है ये एकः सिंह सुखेन विश्राम्यते। दूसरा कहा आगत्य सिंहा पुच्छम दुनाति ही, तो वानरः, है ना, दूसरे में आपका आ जाएगा वानर, ठीक है। उसके बाद में देख लेते हैं तीसरा प्रश्न, अपरः वानर किम करोति, तो आपका, है ना, अपरः किम करोति, तो यहाँ पर दे रखा है वारम वारम, देखो आ, जो तीसरा प्रश्न है अपरः वानरः किम करोति, है ना, तो यहाँ पर दे रखा है आपका आंसर्स ये वाला, है ना, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में यहाँ पर प्रश्न क्रमांक नाइनटीन के बाद में ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी वन देख लेते हैं। संस्कृत भाषा वाला गद्यांश आया था, उपयुक्त गद्यांश उचित शीर्षकम, तो संस्कृत भाषा, ये इसका आपका शीर्षक हो गया संस्कृत भाषा, है ना। संस्कृत भाषा या महत्वम, आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि संस्कृत भाषा या महत्वम इसका शीर्षक हो गया। अस्माकं देशस्य प्राचीनतम भाषा का, तो संस्कृत भाषा, संस्कृत भाषा दूसरे में आ जाएगा। तीसरे में सर्वे वेद ग्रंथा कश्याम भाषायां सन्ति, है ना। तो कौन सी भाषा, तो यहाँ पर हो गए कि जो प्रश्न है आपका गा वाला, सर्वे वेद ग्रंथा कश्याम भाषाया सन्ति, तो संस्कृत भाषा आ जाएगा इसमें भी। भारत राष्ट्र से एकता आधार का, तो इसमें भी आपका संस्कृत भाषा है ना, है ना, संस्कृत भाषा। तो यहाँ पर उसके बाद में आपको प्रश्न क्रमांक बाईस में आपको प्राचार्य को अवकाश लिखना था और यहाँ पर किसी एक टॉपिक पर संस्कृत भाषा महत्वम या कालिदास इनके पर निबंध लिखना था, जो कि मैंने चैनल पर डाल रखे हैं। प्यारे विद्यार्थियों, अगर आपको संपूर्ण सॉल्यूशन अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक कीजिएगा और अपने जितने भी सारे क्लासमेट्स, दोस्त, मित्र, यार, फ्रेंड्स जितने भी सभी तक इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, है ना, और लाइक कीजिए, क्योंकि जितने भी सारे एग्जाम्स हैं, अगर आपको सारी एमपी बोर्ड की सभी एग्जाम्स के फुल सॉल्यूशन अगर देखना है तो चैनल पर आप बने लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू सो मच.